ओजी का पूरा पूर्टकास्ट देखा था जब गोल्डी भाई रोईद भाई याज वाई और यह सारे लोग बैटे वे थे मैंने रुशी भाई ये सब लोग बैठे थे वो कुछ भी बोलेंगे ना वो कुछ ने को सोच समझ के meaningful बोल रहे है ठीक है आपके लिए हमारे लिए पब्लिक के लिए Twitter पे बोलना बहुत असान होता है कि यार ये रुशी भाई फार्मिंग करते हैं वो ऐसा बोलते हैं ये ऐसा बोलते हैं भाई वो लोग पैसा लगा के बैठे हैं वो नहीं बोलेंगे तो कौन बोलेगा बहुत सारी चीज़ा अच्छी बोलते हैं बहुत सारी चीज़ा उसको आप controversy से परे रखके देखो जो भी बात होती है न वहाँ पे वो सोचते हार और्ग का फायदा हो रहा है but they fail to understand that it is an asset that is being built यही asset उनको after leaving, after quitting या after retiring from competitive playing यही asset help करने वाला है यह investment है यह उनके लिए एक investment है एक asset build कर रहे हैं जिससे वो बात में future में खा सकते है YouTube से but players नहीं समझते हैं वो बात बहुत जबर्दस्ती भाई बहुत जबर्दस्ती आपको लगता कर सकाउट भाई का gameplay इंप्रूवड है भाई इंप्रूवड है भाई इंप्रूवड है ब्रदर अब देखो अब फोकस पूरा scout भाई का office सी बात है इसमें आरा है जब खेल रहे सारे सामने भाई दो यंग्स्टर है और जब experience और यंग talents का भाया मिलन होता है तो आएगा result आएगा और दिख भी रहा है भाई दिख भी रहा है soul का नहीं यार देखो downfall आप कैसे कह सकते यार तब आप कहते हो तो प्लीज इस चीज को आप अभी मत करो डिनोट क्यों कर रहे हो अभी ऐसा कुछ थोड़ी हो रहा है कि भाई ये टीम भाहर हो रही है ठीक है भाई performance नहीं आई आप no.24 का कॉलिफाय वे ये सब हुआ अभी आप कॉलिफाय हो रहे है जब ऐसा लगे कोई भी टीम एक्स वाई जी कोई भी टीम होगी जो भाई लगातार जुनका कह की नीचे डाउन फेज जा रहा है वो कॉलिफाय नहीं पारे तब आप कहसो ठीक है भाई टानफोर चल रहा है थोड़ा बूरा वक्त चल रहा है अना तो ऐसे मत करो भई